एसी सर्किट का जो नेक्स्ट टॉपिक था वो था सीरीज आरसी सर्किट। इसके पहले हम लोगों ने सीरीज आरएल सर्किट के बारे में पढ़ा था, अब सीरीज आरसी सर्किट के बारे में पढ़ेंगे। इसमें क्या है कि एक <clears throat> एक सर्किट में प्योरली जो सॉरी एक रेजिस्टेंस और एक कैपेसिटेंस लगा होता है सीरीज में, ठीक है। उसमें क्या लगा था इसके पहले, एक रेजिस्टेंस और एक इंडक्टेंस लगा था। यहाँ पे चूँकि हम आरसी सर्किट के बारे में पढ़ रहे हैं, वहाँ पे एक, तो यहाँ पे क्या लगेगा, एक रेजिस्टेंस और यहाँ पे कैपेसिटेंस, ठीक है। तो अब यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा, यहाँ कैपेसिटेंस लगा, यहाँ टोटल वोल्टेज हम यहाँ पे अप्लाई किए, तो हम देखते हैं जो हमारा आरसी सीरीज सर्किट होता है उसका वेव फॉर्म क्या होता है, ठीक है, और सॉरी वेक्टर डायग्राम क्या होते हैं उसके बारे में जानेंगे हम लोग। तो आरसी सर्किट में देखिए जो हमारा प्योरली रजिस्टिव सर्किट होता है उसका जो वेक्टर डायग्राम होता है उसमें आपको पता है कि जो सेम फेज जो उसका फेज डिफरेंस होता है वो क्या होता है, जीरो होता है फेज डिफरेंस। तो वहाँ पे जो हमारा वेक्टर डायग्राम बनता है वो सेम फेज में बनता है, ठीक है। वी आर और आई सेम फेज में बनते हैं, जबकि कैपेसिटेंस के केस में क्या होता है, हमारा वोल्टेज से करंट नाइन्टी डिग्री लीड कर रहा होता है। तो ये आप लोग को प्योरली कैपेसिटी और प्योरली रेजिस्टिव सर्किट जब आप लोग पढ़ रहे थे तब ये बताया गया था उसमें, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ये भी इम्प्लीमेंट होगा इसमें, ठीक है। दोनों को मिला करके जो हमारे पास वेक्टर डायग्राम बनेंगे उसके बारे में हम लोग बात करने आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा आरसी सर्किट है, इस प्रकार से हम आरसी सर्किट बनाएंगे। और इसके बाद देखिए इसमें क्या क्या जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं उसके बारे में जान लेते हैं। जो हमने माना यहाँ जो अप्लाई वोल्टेज है ये वी है, टोटल वोल्ट जो अप्लाई वोल्टेज है वो क्या है, वी है। वी आर क्या है, वोल्टेज अक्रॉस आर, रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज है। वी सी क्या है, वोल्टेज अक्रॉस सी, कैपेसिटेंस के अक्रॉस वोल्टेज है। आई क्या है, करंट इन सर्किट ए, ठीक है, सर्किट इन द आई क्या है, current in the circuit ampere में, ठीक है ना। आई क्या है, current in the circuit. R क्या है, रेजिस्टेंस, जैसा आप लोगों को पता है। सी क्या है, कैपेसिटेंस है, इसका मात्रा क्या होता है, फैराडे होता है, तो फैराड होता है। फेजर डायग्राम की अगर हम बात करें इसमें आर सी सर्किट है, ठीक है ना, आर और सी रेजिस्टिव और कैपेसिटिव सर्किट है। यहाँ अगर फेजर डायग्राम की बात करें तो हमें पता है जो हमारा प्योरली रेजिस्टिव सर्किट होता है उसके लिए फेजर डायग्राम क्या बनेगा, ये यहाँ से जो हमारा, अगर हम इसको ना देखें अभी नीचे वाले की इन दोनों चीज़ को, इन दोनों को हम ना देखें वेक्टर को, केवल ये देखिए जो हमारा वी आर और आई वाला जो सेम फेजर है ये क्या है, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट का है। जो हमारा प्योरली रेजिस्टिव सर्किट होता है तो उसका वेक्टर डायग्राम क्या होता है, केवल एक ये होता है, सेम फेज में बनना होता है वी आर और आई, है ना। तो यहाँ पहले हमने प्योरली रेजिस्टिव सर्किट बनाया, चूँकि इसमें सीरीज में क्या जुड़ा हुआ है, कैपेसिटर भी जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, कैपेसिटी। तो प्योरली कैपेसिटी जो सर्किट होता है उसका हमारे पास क्या वेक्टर होता है कि जो उसमें हमारी करंट होती है, करंट क्या होती है, वोल्टेज से लीड करती है, ठीक है। या ये कह लीजिए कि जो हमारा वोल्टेज होता है वो करंट से क्या होता है, लैग कर रहा होता है, ठीक। देखिए जो प्योरली कैपेसिटी हमारे पास सर्किट होती है उसमें हमारा जो वेक्टर डायग्राम होता है वो उसमें जो हमारा करंट होता है वो वोल्टेज से क्या होता है, 90 डिग्री लीड होता है।
ठीक, या इसको कह सकते हैं नाइन्टी डिग्री हमारा जो करंट है वो वोल्टेज से नाइन्टी डिग्री लीड है, या वोल्टेज करंट से क्या है, नाइन्टी डिग्री लैग है। तो वही बात यहाँ पे आई है। देखिए वोल्टेज से हमने क्या किया है, नाइन्टी डिग्री लैग किया है किसको, करंट को यहाँ पे, सॉरी वोल्टेज को किया है, ठीक है ना। क्योंकि कैपेसिटिव सर्किट में, प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में करंट क्या होती है, नाइन्टी डिग्री लीड होती है वोल्टेज से, ठीक है ना, नाइन्टी डिग्री लीड होती है वोल्टेज से, ये हो गई, ठीक है, नाइन्टी डिग्री लीड वोल्टेज से। बीसी कैपेसिटिव का वोल्टेज की बात हो रही है, ठीक है ना। तो जो हमारी प्योर, प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में वोल्टेज से 90 डिग्री लीड हमारी करंट होती है, या कह लीजिए जो करंट से 90 डिग्री लैग वोल्टेज होता है उसको इस सर्किट में दिखाया गया है, ठीक है। तो हमारा जो एक फेजर बनेगा, एक यहाँ से ये बन जाएगा प्योरली रजिस्टिव सर्किट के लिए, और हमारा जो यहाँ से लैग कराए हैं वोल्टेज को, ठीक है, यहाँ से वोल्टेज जो लैग है नाइन्टी डिग्री वो क्या हो जाएगा प्योरली कैपेसिटिव सर्किट के लिए। <clears throat> तो यहाँ से अगर हम रजिस्ट रिजल्टेंट वोल्टेज निकालें तो हमारा क्या आएगा ये हम देख लेते हैं। We equal to यहाँ पे अगर वी आर वी सी और वी ई, ठीक है ना, इस त्रिभुज में अगर हम पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, वी का अगर हमको मान निकालना होगा कर्ण बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर से निकालेंगे, तो यहाँ पे वी बराबर हम V R square plus V C square से इसका मान निकालेंगे। ये चीज़ समझ में आई होगी आप लोगों को, जो हमारा वेक्टर बन रहा है, क्योंकि वेक्टर का आप लोगों को ध्यान रखना वेक्टर किस प्रकार से बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ सिंपली हमें ये याद अगर है कि जो हमारा प्योरली रजिस्टिव सर्किट होता है उसका फेजर डायग्राम क्या होता है और प्योरली कैपेसिटिव का जो फेजर डायग्राम होता है वो क्या होता है, तब इन दोनों को हम क्या करेंगे सीरीज में इंप्लीमेंट करेंगे एक साथ, तो हमारा ये जो फेजर डायग्राम न्यू है वो बन करके आएगा सीरीज आरसी सर्किट के लिए। यहाँ से हम वी का जो मान निकालेंगे इस प्रमेय के आधार से निकालेंगे, वी बराबर V R square plus V C square, यानी कि जो रजिस्टिव का इसको वोल्टेज है प्लस कैपेसिटिव वोल्टेज है, ठीक है ना। <clears throat> इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको अगर सॉल्व करते हैं तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे वी बराबर I R square हो जाएगा प्लस आई एक्स सी स्क्वायर हो जाएगा। वी सी बराबर क्या होता है, आई एक्स सी होता है, जैसा कि पहले आप लोगों को साढ़े में बताया जा चुका है, उसको ध्यान में रखिएगा। वी सी बराबर आई एक्स सी, ठीक है, यहाँ पे कैपेसिटिव रिएक्टेंस आई एक्स सी है, यहाँ करंट है ये, अगर ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा आई एक्स सी, यहाँ क्या हो जाएगा वी बराबर आई आर हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें कन्वर्ट किया गया, फिर हम यहाँ से आई आर को कॉम आई स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, R square plus X square बचेगा, यहाँ से आई स्क्वायर टू बचेगा R square plus X C square. अब ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग वी अपॉन आई बराबर क्या हो जाएगा R square plus X square is equal to क्या होता है ये जेड आर सी, यानी इम्पीडेंस होता है ये, ठीक है ना। ये आप लोगों को बताया जा चुका है पहले भी, तो उसको ध्यान में रखिएगा। वी अपॉन आई बराबर जो ये हमारा इसको हमने प्रूव भी किया था उसमें, तो कहाँ से आया जेड आर सी इम्पीडेंस इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है ना। यहाँ से वी अपॉन आई बराबर क्या होगा जेड आर सी हो गया, यानी कि वी अपॉन आई बराबर आर के फॉर्म में ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग। यहाँ से क्या हो जाएगा वी बराबर I into Z R C.
ये हमको मिला, यानी ये जो v बराबर हमको मिला है, क्या मिल, v बराबर क्या इक्वेशन बनेगा यहाँ पे, इस वेक्टर डायग्राम में v बराबर इक्वेशन बनेगा हमारा v बराबर I into Z R C, ठीक है ना, इस मेथड से, ठीक है, समझ में आया होगा। तो यहाँ से हमने ये वेक्टर डायग्राम बनाया किसके लिए, सीरीज आर सी सर्किट के लिए। वेक्टर डायग्राम हमारा इस प्रकार से बनेगा, इसको ध्यान में रखिएगा, सिंपली है। अगर हमें ये याद है कि प्योरली रजिस्टिव सर्किट का वेक्टर क्या होता है और प्योरली कैपेसिटिव का वेक्टर क्या होता है, इट मीन्स कौन उसमें लीड लैग कर रहा होता है, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, वेक्टर डायग्राम को बनाते हैं। इस आधार पर हमको वी बराबर क्या मिला, वी बराबर हमको मिल गया I into Z R C, ठीक है ना, इसका मान। अब देखिए जेड आर सी बराबर क्या हो जाएगा, वी बराबर क्या I into Z R C, Z R C किसके बराबर है, यहाँ जेड आर सी किसके बराबर है, R square plus X square के। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जेड आर सी बराबर R square plus X square, ठीक है। अब यहाँ देखिए वोल्टेज ट्रायंगल और इम्पीडेंस ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो इम्पीडेंस हमारा क्या होता है, जो वोल्टेज ट्रायंगल होगा, ये जो ट्रायंगल हमने बनाया था यहाँ पे, जो हम वेक्टर डायग्राम बनाए थे आर सी सर्किट के लिए, अगर हम यहाँ से आई को हटा दें, ठीक है, <clears throat> अगर वोल्टेज ट्रायंगल की बात करेंगे तो पूरा पूरा हमारा वोल्टेज इसमें रहना चाहिए, वी सी, वी आर और ये अप्लाइड वोल्टेज we. यहाँ आई को हम हटा देते हैं तो अगर हम आई को हटाएंगे तो हमारा ये जो ट्रायंगल बनेगा वो क्या बनेगा, वोल्टेज ट्रायंगल बनेगा। और अगर यहीं पे हम वी आर अपॉन आई करते हैं, हर वोल्टेज में अगर क्या करें, आई से अगर हम डिवाइड करें V R upon I, I I यहाँ पे लगा दें तो वी आर अपॉन आई ये क्या हो जाएगा, हमारा इम्पीडेंस हो जाएगा। चूँकि जैसे यहाँ पे वी अपॉन आई बराबर क्या है, हमारा इम्पीडेंस मिला हमको, उसी प्रकार से अगर हम वी आर अपॉन आई कर देते हैं, हर एक वोल्टेज में अप्लाई कर देते हैं आई को भी, तो हमारा वहाँ इम्पीडेंस मिल जाएगा। तो पहले इसको देख लेते हैं, जो हमारा वोल्टेज ट्रायंगल बनेगा, एक तो voltage triangle V R V C V का बनेगा, ये रहा वी आर वी सी और वी का। ये आई हम यहाँ नहीं दिखाएंगे, आई यहाँ समझाने के लिए आपको बताया गया है। यहाँ पे जब हम वोल्टेज ट्रायंगल बनाएंगे तो यहाँ पे आई को हम नहीं दिखाएंगे, ठीक है ना, वहाँ आई हटा लीजिएगा आप लोग, केवल इतना रहेगा, इस आई को हटा के केवल ये चीज़ रहेगा यहाँ पे ना। तो इस प्रकार से हमारा वोल्टेज ट्रायंगल यहाँ बन के आ जाएगा। इम्पीडेंस ट्रायंगल की अगर बात करें तो इम्पीडेंस ट्रायंगल क्या हो जाएगा, V R upon I, V R V upon I, V C upon I बराबर क्या हो जाएगा, इम्पीडेंस हमारा जेड आर सी हो जाएगा यहाँ पे, एक्स सी और आर, ठीक है। हम जो हमारा इंडक्ट जो कैप, ये जो हमारा रजिस्टिव, प्योरली रजिस्टिव सर्किट होता है उसके लिए इम्पीडेंस क्या होता है, हमारा आर होता है, यानी कि जो प्रतिरोध होता है वही होता है। यहाँ पे हमारा आर हो जाएगा प्योरली इन रजिस्टिव सर्किट के लिए, और प्योरली कैपेसिटिव सर्किट के लिए हमारा आर क्या है, एक्सी है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, जैसे कि हम लोगों ने निकाला था उसमें प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में प्रतिरोध की जगह पे एक्सी को। और ये क्या है हमारा जेड आर सी, हमारा टोटल यहाँ से जो वी बराबर आई जेड आर सी आया है, यहाँ से हम इम्पीडेंस का मान निकालेंगे, यानी कि वी अपॉन आई करेंगे तो हमारा जेड आर सी यहाँ हमको मिल जाएगा। तो ये हमारा इम्पीडेंस ट्रायंगल बन के तैयार हुआ और ये क्या हुआ, वोल्टेज ट्रायंगल हमको मिल गया, ठीक है, वोल्टेज ट्रायंगल इम्पीडेंस ट्रायंगल मिला। अब यहाँ से अगर हम साइन कॉस और टेन के फॉर्म में इसको लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, देखिए पाइथागोरस प्रमेय अगर यहाँ लगा साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है, ठीक है ना।
तो इस ट्रायंगल में वोल्टेज ट्रायंगल का साइन कॉस टेन निकाल लेते हैं और इंपीडेंस ट्रायंगल का भी साइन कॉस टेन निकालेंगे। अगर हम वोल्टेज ट्रायंगल की बात करें तो यहाँ पे साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वी सी अपॉन वी, ठीक है, वी सी अपॉन वी हो जाएगा ना। यहाँ साइन थीटा बराबर, साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है। ये क्या है, लंब है और ये कर्ण है। लंब किसका, V C, V C upon V. इसी प्रकार से इसका हो जाएगा क्या, X C upon Z R C, ठीक है। इस प्रकार से कॉस थीटा का भी निकालेंगे, कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण होता है, तो कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण वी आर हो जाएगा, आधार वी आर बटे वी वोल्टेज ट्रायंगल के लिए, ठीक है। और इंपीडेंस ट्रायंगल के लिए क्या हो जाएगा, R upon Z R C. इसी प्रकार से टेन थीटा बराबर निकालेंगे इस ट्रायंगल से, V L upon V R बराबर X L upon X R, यहाँ से, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, बाई वोल्टेज ट्रायंगल से हमको ये मिला मान और बाई इंपीडेंस ट्रायंगल से इसका मान हमको मिलेगा साइन कॉस टेन के फॉर्म में। तो इस प्रकार से हम आर सी सीरीज सर्किट को सॉल्व करेंगे और नेक्स्ट में हम लोग बात करेंगे R L C series circuit के बारे में। मतलब रेजिस्टिव, रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस तीनों वहाँ लगे हों, तीनों इक्विपमेंट हमारे वहाँ पे लगे होंगे, तो उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात, बात करेंगे series R L C circuit के बारे में, ठीक है।